C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ्थे चर्या पर आधारित श्रिंखला ध्वानी शाला तो आएए चलते हैं कक्षा एक की ध्वानी शाला में इप्तिदाई उर्दू सबक दो बे पे ते टे से बच्चों आप जानते हैं कि आवाजों को जब हम तहरीर करते हैं तो हमें उन आवाजों के लिए कुछ शक्ले मुकरर करनी पड़ते हैं जैसे अ की आवाज के लिए हमने एक शक्ल बनाई जिसको हम अलिफ कहते हैं इसी तरह से अगर हमें दूसरी कोई आवाज ब की आवाज है प की आवाज त आवाज ब प त ट स इन आवाजों के लिए भी हमें कोई शक्ल मुकरर करनी होगी तो सबसे पहले हम बात करते हैं बे की बे नाम है हर्फ का और उसकी आवाज होती है ब प आपको वो दूआ याद होगी जिसका उन्वान है बच्चे की दूआ लब पे आती है दूआ बनके तमन्ना मेरी जिन्दगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी है ना याद लब पे आती है दूआ बनके तमन्ना मेरी पहला लफ़ देखिए लब लब ब बा आ रही है ना आवाज तो ये ब की आवाज अगर हमें तहरीर करनी हो या लिखनी हो तो हम एक पड़ी लकीर खीचते हैं पड़ी लकीर यानी ऐसी लकीर जो दाएं से बाएं जानिब खीची जाएं दाएं से बाएं जानिब एक लकीर अगर आप खीचिये तो ये पड़ी लकीर कहलाएगी इस लकीर को खीचने के बाद हम उसके नीचे एक नुक्ता लगाते हैं नुक्ता यानि डॉट बिंदी जिसको आप कह सकते हैं ये आवाज जो है जिस हर्फ से या जिस अलामत से जाहर होती है उस अलामत का नाम है बे बे जो है वो बैट से बनाए बैट यानि घर आपने घर की शकल बनाई है ड्राइंग जब कर रहे होंगे तब आपने घर की शकल जरूर बनाई होगी एक खाका खीचा होगा जे दिवार भी बनाई उसके बाद उसमें खिड़की बनाई खिड़की के साथ ही आपने दर्वाजा भी बनाया अब अगर आपने दर्वाजा बनाया तो दर्वाजे के बाहर कौन बैठेगा आप ही बैठे हैं आप बैठे हुए इंतजार कर रहे हैं तो आप इसकी शकल अगर बनाएंगे वहाँ पर तो किस तरह से बनेगी चले अब तो आपको यही सूरत नजर आएगी, यानि बेगी शक्ल, तो हमने बैत से ये हर्फ लिया, जो दाएं से बाएं हमने जो लकीर खीची, उस लकीर के दोनों सिरे को थोड़ा सा उपर की जाने भी उठा दिया, यानि पहले थोड़ा उपर से नीचे की तरफ लाए, फिर दाएं से बाएं एक लकीर खीची, और फिर उसको थोड़ा सा उपर की जाने उठा दिया, यानि एक तरह से आप कह सकते हैं कि नाओ की शकल बन गए, ज्यादा उपर नहीं ले जाना है, बहुत मामूली सी लकीर उपर की तरफ कीचनी है, तो दोनों जानिब से ये शकल यू नजर आएगी, आप किताब पर गवर कीजिए, ये नजर आ रही है, और फिर हमने उसके नीचे एक नुकता रख दिया, तो ये कहलाया बे, बे इसका नाम है, इसकी आवाज बह है, बा की आवाज कैसे अदा करते हैं आप, जब आवाजों, यानि हम दोनों होटों को आपस में मिलाकर हवा को बाहर निकालते हैं, तो बह की आवाज थी, बह, ठीक है? तो ये बे की आवाज कहलाएगी अब बे के लिए हम अलिफ के साथ मिलाएं तो क्या होगा बा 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 बे अलिफ बा दो बार लिखें तो बा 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 और अगर हम इस बा बा के पहले अलिफ लिख दें तो ये हो जाएगा अबा बा और अगर सिर्फ एक ही लिखें बा तो अबा लेकिन अगर हम इसको कहें अलिफ बे अब बे अलिफ बा तो क्या हुआ अब बा अब बा इसी तरह से हम अब्बू भी लिखते हैं अब यहाँ पर दो बार बे को अगर हम लिखें तो ज्यादा जगे घेरेगी उस जगा की दूरी से बचने के लिए हम एक ही बार बे को लिखते हैं और उसके उपर एक अलामत लगाते हैं जो तश्दीद कहलाती है जिसका जिकर आप आगे पढ़ेंगे तो इस तरह से अलेफ बे अलेफ अब बा बे को हम इस तरह से लिखते हैं और अगर इसी में हम एक नुक्ते के बजाए तीन नुक्ते वहाँ पर लिख दें तो यह हर्फ बन जाएगा पे बे पे यानि इसकी आवास जो है वो प अदा होगी प बे की आवास बे बे की आवास ब पे की आवास प अगर यही नुक्ते हम उपर लगाएं दो नुक्ते उपर लगाएं तो क्या होगा ते तो की आवास ते अलिफ ता बे अलिफ बा पे अलिफ पा ते अलिफ ता और थोड़ा सा आगे बढ़ें तो हम देखेंगे के इसमें नुक्ते की जगह एक और कोई निशान बना दें जिसको हम तोय कहते हैं छोटी तोय छोटी सी तोय बनाई तोय की जो निशान बनाए तो ये आवाज होगी इसकी अदा टा यानि इसका नाम है हर्फ का टे तो कितने हरूफ हो गए आपके पास बे पे ते टे आप देखिए इनकी शकले एक जैसी हैं लेकिन सिर्फ नुक्ते का फर्क है नुक्ती की बड़ी एहमियत है इसको आप हमेशा याद रखिएगा नुक्ते बहुत जरूरी है सही जगा पर होना आप देख रहे हैं कि पड़ी लकीर सारे हुरूफ में है बे की भी पे की भी ते की भी टे की भी लेकिन इसके नीचे एक नुक्ता है तीन नुक्ते हैं उपर दो नुक्ते हैं तो एकी अलामत है इससे क्या हुआ ये हरूफ अलग-अलग हो गए इन हुरूफ की आवाजें अलग-अलग हो गए ब, प, त, ट अगर पे के नीचे तीन नुक्ते थे अगर तीन नुक्तों को हम नीचे न लगा कर उपर लगा दें तो तो ये हो जाएगे से यानि स की आवाज अदा करें तो अब हमारे पास कितने हुरूफ हो गए पांच, ब, प, त, ट, से इनमें जो फर्क है वो सिर्फ नुक्तों के लगाने का है एक नुक्ता नीचे, तीन नुक्ते नीचे, दो नुक्ते उपर, तीन नुक्ते उपर और एक तोई की अलामत के तो इस तरह से ये अलग-अलग हुरूफ बन गए पे की जो आवाज है ब, इससे कौन-कौन से अलफाज बन सकते हैं, यानि चीजों के नाम लिए जा सकते हैं बस्ता, बक्री, बात, बाट, पे, पे की आवाज प, पतंग यानि शुरू में जो आवाज आ रही है प की पतंग, पतंग में प की आवाज सबसे पहले है पंखा, परचा, पानी, ते की आवाज त, ताला, तितली, ते की आवाज त, टमाटर, टेलिवीजन, टोक्री, तूटना और से के लिए सौ की आवाज आती है, सौ, समर, समर के मानी होते है, फल, समर, नाम भी होता है, समीना तो अब आपके पास कितने सारे अलफाज हो गए ब, बाबा, बात, बाट, पा, पाप, पात, ता, ताब, ताप, टा, टाटा, टाट तो आपने देखा कि ये जो पाँच हुरूफ हैं, बे, पे, टे, टे, से इनकी आवाजें कौन-कौन सी होती है, बे की आवाज ब, पे की आवाज प, ते की आवाज त, टे की आवाज ट, और से की आवाज स, किस तरह से लिखते हैं इसको हम दाए से बाए जानी लकीर को खीशते हैं, पड़ी लकीर, और उसके नीचे एक नुकता लगाते हैं, तो बे, अगर वही लकीर उसके नीचे तीन नुकते लगाए जाएं, तो पे और नीचे नुक्ते न लगाकर उपर दो नुक्ते रखें तो ते और अगर छोटी तोय बना दें तो टे अगर इसी लकीर के उपर हम तीन नुक्ते रखें तो ये से बन जाएगा इसको लिखने की मश्क कीजिए आईए आपको एक छोटा सा वाक्या सुनाते एक भारी भरकम शेर था भारी भरकम देखा है बहुत मोटा ताजा तो एक भारी भरकम शेर था वो किसी जाड़ी के अंदर छिपकर बैठा था क्या था बैठा था छिपकर कोई भेडिया उधर आ निकला शेर ने भेडिये को देखा और देखते ही उस पर हमला कर दिया और फिर क्या हुआ भेडिया मर गया भेडिया मर गया उसने भेडिये को खा लिया वो क्यों खाया क्योंके वो बहुत भूका था और जैसे ही उसका पेट भर गया वो सो गया सो गया और तेर तक सोता रहा सोने के बाद जैसे ही उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि वो तो एक बहुत बड़े जाल के अंदर फसा हुआ है जाल देखा हैं? वो जिसके अंदर बहुत सारे छुटे-छुटे काने होते हैं और जिससे हम चीजों को ढग देते या चिपा देते तो जाल के अंदर फसा हुआ था अब वो बड़ा घबराया बहुत परिशान हुआ लेकिन उसको समझ में आगया कि अब कुछ नहीं हो सकता और जो शिकारी था जिसने जाल डाला था चाल बिछाया था उसके उपर और शिर को पकड़ा था उसने शिर को पूरी तरह से जकड रखा था अपने जाल में और फिर वो उस शिर को पकड़ कर ले गया तो इसलिए कहते हैं कि घफलत का अंजाम जो है वो बुरा होता है घफलत नहीं करनी चाहिए गफलत यानि लापरवाही तो भारी, भरकम, बैठा, भेडिया इसमें कौन सी आवाजें हमें दिख रही है? भ, भ, भा की आवाज आप आगे पढ़ेंगे लेकिन ये हर्फ शुरू होता है बे से तो इसी तरह से आप पे, ते, टे और से से शुरू होने वाले जो अलफाज हैं उनको मालुम कीजिए उनके जुमले बनाईए, अपने दोस्तों को सुनाईए अपने साथियों के साथ उस पर बात कीजिए अपने घर में भी आप बात कीजिए अपने अम्मी से, अपने अब्बू से, अपनी बाजी से, दादी से, दादा से, नाना से, नानी से इन सब लोगों से आप बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि टे से शुरू होने वाले कौन कौन से अलफाज हो सकते हैं चीजों के नाम हो सकते हैं जैसे टे किस चीज की आवाज जाहर कर रहा है तज आवाज को जाहर कर रहा है यानि टमाटर, टेलिवीजन, टेंट यह आप इसको लिखने की मश कीजिए इस पर गोर कीजिए, इसको देखिए और चीजों को देखिए कि आपके आसपास जो चीजें हैं उसमें पहली आवाज कौन सी आ रही है और वो आवाज किस तरह से लिखी जाएगी यानि उस आवाज की तहरीरी सूरत क्या होगी इस तरह से आप इन हुरूफ को अच्छी तरह से जहनशीन कर लेंगे आपके आसपास कौन कौन सी चीजें हो सकती हैं बावर्ची खाना है, ठीक है, बाथरूम है, पिलकु सही और कौन सा हो सकता है, बेड हो सकता है तकिया हो सकता है, तो कोशिश कीजिए आपके घर में कौन-कौन सी चीजें है उनके नाम अपने दोस्तों को बताईए और बताईए कि इसमें जो पहली आवाज आ रही है वो कौन सी है, बे की आवाज है, पे की आवाज है, या ते की आवाज है, या टे की आवाज है या सुनी हैं अपने उस्ताज से कहिए अपने घर के लोगों से कहिए कि वो आपको ऐसी नजमे सुनाएं जिसमें इन आवाजों का इस्तेमाल किया गया हो और इसकी तहरीरी सूरत आप देख कर उनको पहचानिए कि इसकी शकल यहां पर है इसके लिखने का तरीका आपकी किताब में तीरों की मदद से जाहर किया गया है कि बे को किस तरह से लिखेंगे पे को किस तरह से लिखेंगे ते को किस तरह से लिखेंगे टी को किस तरह से लिखेंगे और से को किस तरह से लिखेंगे और फिर उनको जोड़ करके पढ़ने की कोशिश भी कीजिए जैसे आपा, आटा, बाबा, पापा, बात, ताप, टाट है न फिर इन हुरूफ को लेकरके आप तस्वीर बनाएए, ड्राइंग बनाएए की टोपी, टोपी में पहली जो आवाज है वो टा की है टा की आवाज से शुरू हो रही है न, वो लफ्स उसकी शेकल बनाएए और टा की आवाज के लिए हर्फ कौन सा है, उसका नाम क्या है उसका हर्फ है टे, इसी तरह से और भी चीजों को आप कर सकते हैं और इसकी मश कीजिए, इसको लिखिए, इसको सुनी, इस पर बातचीत कीजिए जो ख्याल रखने वाली बात है या जो ध्यान में रखने वाली बात है वो ये कि बे, पे, ते, टे, से को जब भी लिखते हैं तो उसका कुछ हिस्सा इस्तेमाल करते हैं चुँके बे, पे, ते, टे, से की शकल एक जैसी होती है लहाजा हम इनके धर्मियान जब फर्क करते हैं तो नुक्तों के जरिये करते हैं बे के लिए हम नीचे एक नुक्ता लगाते हैं पे के लिए नीचे तीन नुक्ते लगाते हैं ते के लिए हम उपर दो नुक्ते लगाते हैं और टे के लिए एक छोटी तोय लिखी जाती है से के लिए उपर तीन नुक्ते लगाते तो ये जो नुक्तों का निजाम है इस पर थोड़ा सा गोर कीजे और आप इसको देखिए कि किस तरह से हम इसको लिखते हैं आईए अब इनकी आवाजों पर बात करें तो हम देखते हैं कि ब की आवाज वाले हमने बहुत सारे अलफाज तलाश किये हैं जहां पर ब की आवाज शामिल होती है यानि ब आवाज जो है वो उनसे जाहिर होती है सबजियों के फलों की बाते हमने की जैसे बैंगन, बे, बंदगोभी, भिंडी, बेल, बेल एक फल होता है न, बैल भी कहते हैं, जानवर का न, पेड, बुलबुल, बंदर, बकरा, बकरी, बिल्ली, भालू, कितने सारे नाम है, जिसमें बह की आवास शुरू में आ रही है, और जो शुरू में बह की आवास जाह होती है, ऐसे आप और नाम तलाश कीजिए, चाहे वो जानवरों के नाम हो, चाहे लोगों के नाम हो, चाहे चीजों के नाम हो, चाहे जगों के नाम हो, पे की अगर बात करें, तो पे की आवास पाह अदा होती है, इससे कौन-कौन से अलफाज हो सकते हैं, प्यास, पालक, पोदीना, पपीता, फूल गोबी, फूल होता है न, फूल गोबी, सबजी का नाम है, और सिर्फ अगर आप फूल कहेंगे, तो वो फ्लोवर, यानि फूल होगा, उसमें भी पो की आवाज पहले आती है, फिर वो फो आगे बढ़ती है, तो पे से लिखा जाता है, तो इन तमाम हरूफ पर आप गोर कीजिए, कि इसमें किस तरह से तीन नुक्ते जो है, शोशे के नीचे लगाए गए हैं, इसके अलावा भी और भी बहुत सारे हरूफ हो सकते हैं, जैसे पत्ता, पानी, पानी को हम आप भी कहते हैं, आपने वो शेर सुना है, क्या भरोसा है जिंदगानी का, आदमी बुलबुला है पानी का, तो पानी, बुलबुला कहा होता है, पानी में होता है, और कितनी देर के लिए होता है, बहुत थोड़ी देर के लिए होता है, तो जो आदमी है वो भी पानी का बुलबुला है, बहुत छोटी सी जिंदगी उसके पास होती है और जिंदेगी का तो कोई भरोसाई नहीं है बह की बात करते तो उसमें बे का इस्तेमाल हो रहा है और बुलबुले की बात करते तो उसमें भी बे की आवाज आ रही है बह बुल बुला लेकिन पानी पह की आवाज यहाँ पर जाहिर हो रही है अब गौर कीजिये कि ये लिखा हुआ, इसकी शकल किस तरह से है, वो आपकी किताब में ये लफ्स मॉजूद है, तो इस तरह से इस पर गौर कीजिये, आएज अब ते की बात करें, ते केलिए भी बहुत सारे अलफढ़ हैं, जैसे तरकारी, तरकारी हम किसको कहते हैं, करी भी कहते हैं, तरी भी कहते हैं, पत्ता, इसमें बीच में तो की आवाज आ रहे हैं. प, तो, अ, पत्ता, तर्बूस, बहुत अच्छा लगता है खाने में, तर्बूस, तो ये ता, आप इनके अलफाज पर घौर कीजिये, कि देखिए इंड में जो शकल बनी है ते की उसमें दो नुक्ते इस्तेमाल किये गए है तो के लिए तो यानि टे की आवाज तो और जब हम इसको लिखते हैं तो इसमें जो सोशा होता है उसके उपर एक छुटी तोय की अलामत लगाते हैं एक तोय होती है जो हम आगे चल कर जो तो की आवाज अदा करते हैं लेकिन जो हम टे को लिखते हैं तो उसी शकल को छोटी सी तोय जो है वो इसके उपर लगा देते हैं क्योंकि दो नुक्ते एक नुक्ते तीन नुक्ते तो हो गए अब इसको अलग करने के लिए हम तोय की शकल बनाते हैं तो यह तो होता है इससे जो अलफाज होते हैं वो देखिएं टमाटर भी सबजी है, टिंडा भी सबजी है, तो टमाटर टिंडे, और हो सकते हैं कोई डाम, धूंडिए, एक और लफज है, मिट्टी ट बीच में आ रहा है, मिट्टी उठी, चतियल एक लफज है, चतियल मैदान, ऐसा मैदान जहां पर कोई भी हर्याली ना हो या कोई भी घास, दरख, कुछ भी ना हो वो चटिल मैदान कहते हैं चटल, चटान से बना है और आखिर में एक हार्फ आता है वो है से, से यानि सा की आवाज इससे अदा होती है इसको जब लिखते हैं तो हम तीन नुकते लगाते हैं तीन नुकते कहा लगाते हैं? उपर लगाते हैं, सोशे के उपर तीन नुकते लवज इससे बन सकता है समर, मिसाल, सो की आवाज दर्मियान में आ रही है और भी बहुत सारे अलफाज हैं, मुश्किल अलफाज भी हैं, सकील, स, शुरू में आ रहा हैं। तो ये बे, पे, टे, टे, और से हुरूफ की बात हुई, कि इनकी शकलें किस तरह से होती हैं, और इनको लिखा किस तरह से जाता हैं। और आपको मालूमी है कि इनके लिए पड़ी लकीर होती है, यानि लेटी हुई लकीर की शकल होती है, तो हम दायहें से बाय जाने इसको लिखते हैं और फिर नुक्ते लगाते हैं, तो पाचो हुरूफ की शकले एक जैसी होती हैं, बस इनके दर्मियान जो फर्क होता है, वो होता है, एक नुक्ता, दो नुक्ते और तीन नुक्ते, और फिर एक चोटी तोई की अलामत, यह इनके जरीए इनके दर्मियान फर्क किया जाता है, अब आप इनके लिखने की मश कीजिए, इस पर गोर कीजिए, आईए अब आपको एक नजम सुनाते हैं, छोटी सी नजम ह आप उसमें ये तलाश कीजिए कि कहां पर ब की आवाज आ रही है, यानि ब का इस्तेमाल है, कहां पर ते का इस्तेमाल है, उस पर गोर कीजिए, बहुत आसान नजम है, आप सुने किसी नदी के पास एक बकरी, चरते चरते कहीं से आ निकली, जब ठहर कर इधर उधर देखा, पास एक गाए को खड़े पाया, पहले जुक कर उसे सलाम किया, फिर सलीके से यूँ कलाम किया, क्यों बड़ी भी, मिजाज कैसे हैं? गाए बोली के खैर अच्छे हैं, कट रही है बुरी भली अपनी, है मुसीबत में जिन्दगी अपनी, आदमी से कोई भला न करे, इस से पाला पड़े, खुदा न करे, दूद कम दूँ, तो बड़ बड़ाता है, हूँ जो दूबली, तो बेच खाता है, इसके बच्चों को पालती हूँ मैं, दूद से जान डालती हूँ मैं, सुन के बकरी ये माजरा सारा, बोली, ऐसा गिला नहीं अच्छा, ये चरागा, ये ठंडे ठंडे हवा, ये हरी घास और ये साया, ये मज़े आदमी के दम से हैं, लुत्फ सारे उसी के दम से हैं, गदर आराम की अगर समझो, आदमी का कभी गिला न करो, गाए सुन कर ये बात शर्माई, आदमी के गिले से पच्छताई, दिल में पर्खा भला बुरा उसने, और कुछ सोच कर कहा उसने, यू तो छोटी है जात बकरी की, दिल को लगती है बात बकरी की, मजा आया, कि किस तरह से गाए और बकरी के पीच में जो बात हुई, उसको इस नजम में बयान किया गया है, अब आप इसमें से ऐसे अलफाज ढूंड़िए, जो बे, पे, ते, टे के अलफाज हैं, और उनकी कहा कहा पे, उनकी सूरत नजर आ रही है, ठीक है, यह सबक यही पर खत्म करते हैं, शुक्रिया. प्रूंड़िए प्रूं़िए